मेरे तुरें जाजु और इलैची को पीस लिया फिर पानी बॉय दिया उसमें शक्कर डाली शक्कर डालके उसमें थोड़ा सा गी डाला क्योंके स्टिक स्टिकी ना हो जाए पानी बॉयल हो गया फिर उसके अंदर मैंने एक प्लेट लिया वो प्लेट को ऐसा गीस ऐसा घ्रीस कर लिया अभी मैं यह पका रही हूं यह पकने के बाद जब थोड़ा-थोड़ा की छोड़ने रगेगा तो मैं उसको एस प्लेट में लेकर काजु कत्री का शेप कर लिया औ और आप मतलब कैसी स्टाइल बना रहे हो एक दब रेस्टरान स्टाइल या पिर आपकी कुछ